है ना। इसलिए नहीं कि ये बहुत बड़ा एग्जाम है, इसलिए कि इस एग्जाम में लोग बहुत फेल हो रहे हैं, तो वो लोग क्या सही कर रहे हैं जो स्कोर अच्छा कर रहे हैं। हालांकि उसका निचोड़ इस सेशन में भी हम डिस्कस करेंगे। दो तीन ही बातें, ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं जो आपको सीटेट में ध्यान रखने की जरूरत है। दो तीन चीज़ों का ध्यान रख लीजिए, पेपर निकल जाएगा आपका। एग्जाम पैटर्न हमें पता होना चाहिए। जितना पेपर देने जाना इंपॉर्टेंट है उतना ज़रूरी है स्ट्रेटजी बनाना, रणनीति बनाना, है ना, कि 150 नंबर का पेपर है, चाहे पेपर वन हो चाहे पेपर टू हो, 150 मिनट मिलेंगे, यानी ढाई घंटा समय भी काफ़ी है। लेकिन ये समय काफ़ी नहीं रहता। बहुत सारे लोग ओ एम आर टाइम पे फिल ना कर पाने की वजह से फेल होते हैं, टाइम मैनेज ना कर पाने की वजह से फेल होते हैं। रीज़न क्या है? क्योंकि चार तो यहाँ पे आते हैं पैसेज, हिंदी और इंग्लिश में गद्यांश पद्यांश मिला करके दोनों लैंग्वेज में अगर हम मिला दें चार पैसेज, पैसेज सॉल्व करने में लगता है टाइम। और नब्बे क्वेश्चन सिर्फ पेडागॉजी के आते हैं, सारे सब्जेक्ट्स की अगर मिला दें तो पेडागॉजिकल क्वेश्चंस थोड़े से लेंदी होते हैं, उनमें लगता है समय। तो ये दिखने में तो हमें बहुत ज़्यादा समय लगता है कि ढाई घंटा है, लेकिन ये टाइम कंज्यूमिंग बहुत है, एग्जाम लेंदी हो जाता है। और अगर आप प्रीवियस दो तीन साल में देखेंगे तो ये और लेंदी हुआ है। इस बार का पेपर तो काफी लेंदी है, वो असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस डाले हुए हैं जो अपने आप में काफी लेंदी हो जाते हैं, सॉल्व करने में आसान नहीं रहते। सही है ना बात? तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि डेढ़ सौ मिनट देखने में ज्यादा लगती है बट है नहीं ज्यादा, तो इसलिए प्रैक्टिस आपकी बहुत ज्यादा होनी चाहिए, तब जाकर के आप कम समय में पेपर सॉल्व करके बैठ जाएंगे। अभी इंटरव्यू डाला था लास्ट, अभी सीटेट जनवरी 2024 में 133 नंबर आए I think उनके। हमारी एक लर्नर है, उन्होंने एक डेढ़ घंटे में पेपर सॉल्व करके वो बैठ गई थी। तो ऐसे ऐसे भी लर्नर्स हैं या ऐसे ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं जो इतनी स्पीड से पेपर सॉल्व कर लेते हैं। इसका मतलब हमारी उतनी स्पीड हमने विकसित नहीं की, डेवलप नहीं की। पेपर ओएमआर पर ही होगा, यानी ऑफलाइन होगा, और ओएमआर शीट जो सीटेट वाली है मैं आपके साथ शेयर भी कर दूंगी अभी से ही टेलीग्राम चैनल पर। ये नहीं कि आप एसएससी की ओएमआर शीट भरने बैठ गए, सीटेट की ओएमआर शीट का जो साइज एंड शेप है वो भी डिफरेंट होता है। ये जो सर्कल्स हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, सिर्फ डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं, ऐसा नहीं है दो सौ क्वेश्चन होंगे। तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। नेगेटिव मार्किंग आपकी कुछ होती नहीं है। अगेन सेम सेम बात, सिलेबस से भटकना नहीं है बिल्कुल भी। अगर भटकना है तो सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तक, अगर सिलेबस से भटकना है तो सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तक। मतलब क्या इस बात का, अगर दो चार क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में ऐसे आए हुए हैं जो डायरेक्ट सिलेबस में नहीं है तो बस उतने तक भटकना है, इसके अलावा कुछ और नहीं भटकना। सिलेबस आपको सीटेट की वेबसाइट पे मिल जाएगा। मैं अभी बता दूंगी दो चार चीजें और क्या हैं, कौन सी वो गलतियां जिनको हम अवॉइड करें सिंपली, ताकि हम 130 प्लस तक का स्कोर सोच पाएं। और ये मैं ऑब्जर्व कर पा रही हूँ पिछले आठ साल हो जाएंगे इस साल पढ़ाते हुए सीटेट में, कि जो लर्नर सीटेट में अच्छा स्कोर करते हैं वो नौकरी जल्दी ले पाते हैं, वो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस उनका बूस्टअप रहता है। इवन प्राइवेट स्कूल्स में भी आजकल सीटेट की आवश्यकता है। तो जो लोग सीटेट के समय पे सीरियस होते हैं, स्पेशली अपनी टीचिंग ट्रेनिंग में, डीएलएड में, बीएड में या कम एज से ही, तो वो आगे तक का उनका रिकॉर्ड, क्योंकि अभी बहुत सारा डेटा है, अपने लर्नर्स हैं, चाहे वो अनुराग हों चाहे और लर्नर्स हों। इस बार kvs में जिनका रैंक ट्वेंटी आया प्रशांत, उन्होंने भी उन्नीस साल में, अभी बीस साल में तो आई थिंक उन्होंने नौकरी ले ली है। तो सीटेट को लेके जो लोग सीरियस रहते हैं उनका बेस बहुत अच्छा बन जाता है और वो नौकरी भी जल्दी ले पाते हैं, है ना। एक्सेप्शंस ऑफकोर्स मिल जाएंगे, लेकिन ये एक जनरल ऑब्जर्वेशन है मेरी, जो अपने पास लर्नर्स आते हैं मैं उनमें ये देखती हूँ, जो 130 प्लस वाले लोग हैं वो शांति से बैठते नहीं है, कहीं ना कहीं सेटल हो जाते हैं वो, या तो किसी अच्छे प्राइवेट स्कूल में, नहीं तो गवर्नमेंट स्कूल का तो मतलब कहीं ना कहीं वो नौकरी ले लेते हैं। कई सारे तो दिल्ली में हैं। कौन सी गलतियां जिनको अवॉइड करें जो नंबर हमारे कटवा सकती हैं? एक तो रोट लर्निंग, रट्टाफिकेशन से तो दूर ही रहना है, ये वैसे भी रहना चाहिए, रट, रटंत विद्या चलंत नहीं, इससे दूर ही रहना है। लेकिन अब जो एग्जाम का नेचर है, धीरे धीरे जो हर बार जिस तरह से पेपर पूछता है, एक लेवल अप, एक लेवल अप, मतलब कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपकी बहुत अच्छी चाहिए तब जाकर के, नहीं तो वो लैंग्वेज ऐसी घुमा करके पूछेगा कि वो सीधे कान पकड़ना ही नहीं है, उनको पूरा घुमा फिरा के पकड़ना है। तो कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए, और कॉन्सेप्ट क्लियर होने से भी नहीं चलेगा अगर आपने इनफ टाइम नहीं दिया प्रैक्टिस को, क्योंकि आप पूरा पेपर सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे यदि प्रैक्टिस इनफ नहीं की है। सही बात है ना। पैटर्न जो है न्यू पैटर्न, अब पैटर्न देखने को तो कुछ नया नहीं है, वही डेढ़ सौ क्वेश्चन है, वही सेम सिलेबस है, सब कुछ सेम है, लेकिन जो पूछने का तरीका यानी क्वेश्चंस को थोड़ा सा लेंदी बनाया गया और मुश्किल किया गया लैंग्वेज को। ये असर्शन और रीजनिंग के क्वेश्चंस ऑनलाइन से पहले दिखते भी नहीं थे कभी। आज की डेट में पेपर टू में तीस में से छह क्वेश्चन आपके cdp की अगर मैं बात करूं तो ये असर्शन रीजनिंग के हैं, तीस में से चार क्वेश्चन पेपर वन में हैं, और ऐसे ही हर सब्जेक्ट में एक दो एक दो क्वेश्चन ये डालने लग गए हैं असर्शन रीजनिंग के। ग्रामर पे हम ओवर फोकस्ड रहते हैं, ये प्राचीन काल से चली आ रही गलती है। ग्रामर में, ग्रामर जो है वो पैसेज, चार पैसेज आते हैं, उन चार पैसेज में मान लो सात नंबर का एक पैसेज है, मुश्किल से दो क्वेश्चन ग्रामर के मिलेंगे या व्याकरण के मिलेंगे, दो से तीन क्वेश्चन मैक्सिमम, जो आप वहीं से देख के सॉल्व कर देंगे उस पैसेज से ही। तो अलग से ग्रामर के रट्टे नहीं लगाने, उससे अच्छा है सिर्फ आप पुराने प्रीवियस ईयर के पैसेज कर लें, अपने आप उतनी ग्रामर आपकी तैयार हो जाएगी। सिलेबस डिफाइंड है, अगेन मैं कह रही हूँ सिलेबस से भटकना नहीं है, और दूसरा प्रीवियस ईयर को ध्यान में रखना है, है ना।